अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज का हमारा टॉपिक है Gene mutation. आज के लेक्चर में हम mutation के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम देखेंगे कि mutation होती क्या है, कौन से ऐसे एजेंट्स हैं जिनकी वजह से म्यूटेशंस होती हैं। इसके बाद हम mutation की डिफरेंट टाइप्स को डिस्कस करेंगे, इनकी क्लासिफिकेशन देखेंगे और फिर इसके बाद हम इनके Causes और इफ़ेक्ट्स देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Mutation एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें genetic material की सीक्वेंस और structure चेंज होती है। Structure में हम क्रोमोसोम के structure की बात करते हैं। जब क्रोमोसोम की structure चेंज होगी तो उससे फिर जीन की सीक्वेंस भी चेंज होती है, या फिर डायरेक्टली जीन के सीक्वेंस के चेंज होने को हम Gene mutation कहते हैं। genetic material में हमारे पास DNA और RNA आ जाते हैं। तो इस प्रोसेस में क्या होगा, जब भी genetic material की सीक्वेंस में चेंज आएगा तो उस चेंज को फिर हम mutation कहेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है Causes of mutation. इसमें हम देखते हैं कौन कौन से ऐसे Causes हैं जिसकी वजह से mutation हो सकती है। तो मोस्टली mutation हमारे पास किसी एजेंट या फैक्टर की वजह से होती है। इन एजेंट्स को हम Mutagens कहते हैं। Mutagens ऐसे एजेंट्स होते हैं जो mutation कॉज करते हैं। Mutagens की फर्दर दो टाइप्स होती हैं, फिजिकल Mutagens और केमिकल Mutagens. फिजिकल Mutagens ऐसे Mutagens होते हैं जो फिजिकली हमारी बॉडी के अंदर एंटर होकर हमारे DNA के सीक्वेंस को इफेक्ट करते हैं, हमारे जो DNA है उनमें mutation कॉज करते हैं। इसके एग्जाम्पल में हमारे पास आ जाते हैं एक्सरेज और यूवी रेज। एक्सरेज हमें पता है ये हमारी बॉडी के अंदर एंटर हो सकती है, एंटर होकर ये हमारे DNA को हिट करेंगे, जिसकी वजह से जो DNA की सीक्वेंस है वो चेंज हो सकती है। DNA के सीक्वेंस में जो न्यूक्लियोटाइड है उनको इफेक्ट होगा, या तो न्यूक्लियोटाइड टूट जाएंगे या रिमूव हो जाएंगे। जब न्यूक्लियोटाइड रिमूव होंगे उनकी जगह कोई और न्यूक्लियोटाइड लगेंगे तो उसकी वजह से भी DNA की सीक्वेंस चेंज हो जाएगी और mutation कॉज होगी। तो ऐसे Mutagens जो बाहर से हमारे DNA की सीक्वेंस और structure को इफेक्ट कर रही हैं, ऐसे Mutagens को हम फिजिकल Mutagens कहते हैं, जो फिजिकली हमारी बॉडी को इफेक्ट करती हैं। फिर इसके बाद केमिकल Mutagens ऐसे Mutagens होते हैं जिसमें केमिकल हमारी बॉडी में एंटर होते हैं और हमारे DNA के सीक्वेंस को चेंज करते हैं। फॉर एग्जांपल कोई केमिकल है और वो हमारे DNA के न्यूक्लियोटाइड की जो सीक्वेंस है उनको इफेक्ट कर रहा है, उनके जो न्यूक्लियोटाइड है उन पर जाके वो अटैच हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी रेप्लिकेशन में प्रॉब्लम आती है और इससे फिर हमारी बॉडी में बहुत से नेगेटिव इफेक्ट भी होते हैं। इसके साथ साथ mutation के बहुत से पॉजिटिव इफेक्ट भी होते हैं, बहुत से ऐसे बेनिफिशियल इफेक्ट हैं जो mutation की वजह से होते हैं। जैसे कि एवोल्यूशन में mutation बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। जब ऑर्गेनिज्म एवोल्यूट करते हैं, खुद को इन्वायरमेंट के हिसाब से एडजस्ट करते हैं, तो उसमें mutation बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। फिर इसके बाद Mutagens के अलावा भी mutation कॉज हो सकती है। जैसे कि जब सेल डिवीजन हो रहा होता है तो उसके दौरान जब genetic material की कॉपीज़ बनती हैं, उनका रेप्लिका बनता है, तो उसमें कोई एरर आ सकता है जिससे mutation कॉज हो सकती है। इसके अलावा वायरसेस से भी mutation हो सकती है। फिर जब सेलुलर कंट्रोल होता है तो उसके दौरान भी mutation हो सकती है, जैसे कि मियोसिस के प्रोसेस में या फिर हाइपर mutation के प्रोसेस में।
नेक्स्ट हमारे पास है Types of mutation. Mutation की डिफरेंट टाइप्स होती हैं, ये डिफरेंट चीज़ों पर बेस करती हैं। जैसे कि कुछ टाइप्स होती हैं जो origin पे बेस करती हैं और कुछ टाइप बेस करती हैं कि mutation किस तरह से होती है और कैसे होती है। पहले हम origin की बेस पे देखते हैं। तो origin की बेस पे mutation की दो टाइप्स हैं, जर्मलाइन mutation और सोमैटिक mutation. जर्मलाइन mutation को हम हेरिडिटी mutation भी कहते हैं। ये ऐसी mutation होती है जो हमारे गैमेट सेल्स में mutation कॉज करती है। गैमेट सेल्स हमें पता है कि ये ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करते हैं, तो अगर mutation हमारी गैमेट सेल्स में होगी तो ये हमारी जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होगी, इसलिए जर्मलाइन mutation को हेरिडिटी mutation भी कहा जाता है। तो ऐसी mutation जो हमारी फैमिली में रन करे उसे हम जर्मलाइन mutation या हेरिडिटी mutation कहते हैं। फिर सेकेंड टाइप हमारे पास है सोमैटिक mutation. सोमैटिक mutation को हम एक्वायर्ड mutation भी कहते हैं। सोमैटिक सेल्स हमें पता है कि हम बॉडी सेल्स को कहते हैं, तो जब mutation हमारी बॉडी सेल्स में होगी तो उसे फिर हम सोमैटिक mutation कहेंगे। इसके एग्जांपल में हमारे पास आ जाता है कैंसर सेल। फॉर एग्जांपल हमारी बॉडी के किसी पार्ट पे कैंसर हो जाता है, वहाँ पे mutagen अटैक करता है जिसकी वजह से वहाँ पे mutation हो जाती है। वो mutation उन सेल्स को मल्टीप्लाई करेंगे और उससे फिर कैंसर हो जाएगा। तो इस टाइप की mutation को हम सोमैटिक mutation कहते हैं। सोमैटिक mutation में mutation हमारे सोमैटिक सेल्स में होती है, ये हमारी बॉडी के सेल्स में होते हैं, गैमेटिक सेल्स में नहीं होते, इसलिए इसका ये फ़ायदा होता है कि ये ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफ़र नहीं होती। नेक्स्ट mutation की टाइप structure की बेस पे है। तो structure की बेस पे mutation की दो टाइप्स हैं, स्मॉल स्केल mutation और large scale mutation. Small scale mutation में सिर्फ एक या दो न्यूक्लियोटाइड इफेक्ट होगा, इसमें पूरे का पूरा क्रोमोसोम या पूरे का पूरा DNA के सीक्वेंस इफेक्ट नहीं होगा, इसमें सिर्फ एक या दो न्यूक्लियोटाइड इफेक्ट होगा। स्मॉल स्केल mutation के भी फर्दर तीन टाइप्स होती हैं, Point mutation, इंसर्शन और डिलेशन। Point mutation में mutation सिर्फ एक पॉइंट पे होगी, सिर्फ DNA का एक न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंज होगा। जैसे कि इस डायग्राम में आप देख सकते हैं, ये DNA की सीक्वेंस है और ये न्यूक्लियोटाइड है। यहाँ पे ये थायमीन है, इसमें जब Point mutation होगी तो ये थायमीन साइटोसिन में एक्सचेंज हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये थायमीन थी, इसमें Point mutation हुई और ये साइटोसिन में चेंज हो गया। तो इस टाइप की mutation को हम Point mutation कहेंगे। Point mutation डिफरेंट Causes से हो सकती है, जैसे कि केमिकल्स की वजह से। जिस तरह हमने केमिकल Mutagens में पढ़ा है, जब केमिकल Mutagens एंटर होंगे हमारी बॉडी में तो उसकी वजह से भी Point mutation हो सकती है। इसके अलावा जब DNA की प्रॉपरली फंक्शनिंग नहीं होती, जब DNA प्रॉपरली रेप्लिकेट नहीं कर पाता, तो उस वजह से भी Point mutation हो सकती है। Point mutation को भी फर्दर दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, ट्रांजिशन और ट्रांसवर्जन। इसमें जो मोस्ट कॉमन टाइप है वो है ट्रांजिशन। ट्रांजिशन में एक प्यूरिन दूसरी प्यूरिन के साथ या फिर एक पैरामिडीन दूसरी पैरामिडीन के साथ एक्सचेंज होती है। प्यूरिन में हमारे पास एडेनिन और गुआनिन आ जाता है और पैरामिडीन में हमारे पास साइटोसिन और थायमिन आ जाता है। तो जब ट्रांजिशन mutation होगी तो प्यूरिन प्यूरिन के साथ एक्सचेंज होगा, मतलब अगर एडेनिन होगा तो एडेनिन गुआनिन के साथ एक्सचेंज हो जाएगा और पैरामिडीन पैरामिडीन के साथ एक्सचेंज होगा। अगर थायमिन होगा तो थायमिन साइटोसिन के साथ एक्सचेंज हो जाएगा।
ट्रांजिशन न्यूट्रस साइड की वजह से हो सकती है या फिर बेस की मिसपेयरिंग की वजह से हो सकती है या फिर दूसरे केमिकल जैसे कि म्यूटाजेनिक बेस एनालॉग, इसमें हमारे पास फाइव ब्रोमो डीऑक्सी यूरिडीन आ जाते हैं। ये ऐसे केमिकल है जो ट्रांजिशन कॉज करते हैं। फिर इसके बाद ट्रांसवर्जन में हमारे पास प्यूरिन पायरिमिडीन के साथ या फिर पायरिमिडीन प्यूरिन के साथ एक्सचेंज होती है। फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास साइटोसिन या थायमीन है तो वो एडेनिन या गुआनिन के साथ एक्सचेंज होगी, और अगर हमारे पास एडेनिन या गुआनिन होगा तो वो साइटोसिन या थायमीन के साथ एक्सचेंज होगी। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है? अगर ट्रांजिशन होगा तो प्यूरिन प्यूरिन के साथ या फिर पैरामिडीन पैरामिडीन के साथ एक्सचेंज होगा, और अगर ट्रांसवर्जन होगा तो प्यूरिन पैरामिडीन के साथ या फिर पैरामिडीन प्यूरिन के साथ एक्सचेंज होगा। फिर इसके बाद Point mutation जो कि जीन्स की प्रोटीन कोडिंग रीजन में होती है उनको भी फर्दर तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया है, साइलेंट mutation, Missense mutation और Nonsense mutation. साइलेंट mutation ऐसी mutation होती है जिसमें DNA में mutation होती है लेकिन उनका कोई भी इफेक्ट डिटेक्टेबल नहीं होता, मतलब ये ऑर्गेनिज्म को अफेक्ट करती है लेकिन उस इफेक्ट को हम ऑब्जर्व नहीं कर पाते। फॉर एग्जांपल हमारे पास एक कोडोन है सी जी ए और ये चेंज हो जाता है सी डी जी में, लेकिन इसका कोई भी इफेक्ट प्रोटीन पे नहीं होता क्योंकि ये दोनों कोडोन एक ही अमाइनो एसिड के लिए कोड करते हैं जो कि है आर्जिनिन। तो ऐसा प्रोसेस जिसमें एक कोडोन दूसरे कोडोन में कन्वर्ट हुआ है लेकिन इनकी कन्वर्जन से अमाइनो एसिड पे कोई इफेक्ट नहीं हुआ, तो इस तरह की mutation को फिर हम साइलेंट mutation कहेंगे। फिर नेक्स्ट हमारे पास है Missense mutation. Missense mutation में जो अमाइनो एसिड हमें मिलेगा वो टोटली डिफरेंट होगा उस अमाइनो एसिड से जो पहले इसमें था। इसमें प्रोटीन मॉलिक्यूल में जिस अमाइनो एसिड को इनकॉर्पोरेट किया जाएगा वो टोटली डिफरेंट होगा। फिर इसके बाद Nonsense mutation में जो अमाइनो एसिड हमें mutation के बाद मिलता है वो किसी भी अमाइनो एसिड को कोड नहीं करता। इसमें हमारे पास स्टॉप कोडोन होता है। स्टॉप कोडोन ऐसा कोडोन होता है जो किसी भी अमाइनो एसिड को कोड नहीं करता, इसलिए हम इसे Nonsense mutation कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास स्मॉल स्केल mutation की सेकेंड टाइप है इंसर्शन। इंसर्शन में एक या एक से ज़्यादा न्यूक्लियोटाइड DNA में ऐड हो जाएगा। इसके नाम से हमें पता चल रहा है कि इसमें न्यूक्लियोटाइड इंसर्ट होगा, इसमें न्यूक्लियोटाइड की एडिशन होगी। जैसे कि इस डायग्राम में हम देख सकते हैं ये हमारे पास DNA की सीक्वेंस है। इसमें जब इंसर्शन होगी तो उससे क्या होगा, एक न्यूक्लियोटाइड इसमें ऐड हो जाएगा। जैसे यहाँ पे पहले थायमीन था, साइटोसिन था, उसके बाद थायमीन था, अब साइटोसिन के साथ एक और साइटोसिन आ गया, तो ये हमारे पास इंसर्शन mutation है। फिर इसके बाद इंसर्शन होती क्यों है? जब कुछ एलिमेंट ट्रांसपोज होते हैं या फिर शिफ्ट होते हैं तो उससे इंसर्शन हो सकती है। इसके अलावा जब रेप्लिकेशन हो रही होती है तो उसके दौरान कोई एरर आ सकता है जिसकी वजह से एलिमेंट रिपीट हो सकते हैं।
इंसर्शन की भी फर्दर दो टाइप्स है, सप्लाई साइड mutation और frame shift mutation. Supply side mutation में क्या होता है, इसमें जब ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस में एक मैसेंजर तैयार होना होता है तो उस मैसेंजर पे एक एक्सोन और एक एंड्रोन होता है। जब हमने एंड्रोन को मैसेंजर RNA से रिमूव करवाना होता है तो फिर हम मैसेंजर RNA की स्प्लाइसिंग करते हैं। तो जब हम मैसेंजर RNA की स्प्लाइसिंग करवा रहे होते हैं, इनकी कटिंग करवा रहे होते हैं, तो हो सकता है कि कुछ ज़्यादा एरिया एक्सोन के साथ लग जाए, मतलब जितना एरिया हमें रिक्वायर है उससे ज़्यादा एक्सोन के साथ आ जाए, तो इसे फिर हम सप्लाई साइड mutation कहते हैं। फिर इसके बाद हमारे पास है frame shift mutation. Frame shift mutation में क्या होता है, इसमें जब मैसेंजर RNA प्रोटीन बना रहा होता है तो उस टाइम मैसेंजर RNA की रीडिंग हो रही होती है। जो भी इंफॉर्मेशन मैसेंजर RNA के ऊपर होती है उसे रीड किया जा रहा होता है। तो रीड करने के बाद एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन के मुताबिक प्रोटीन तैयार करवाई जाती है। तो इसमें रीडिंग फ्रेम में mutation हो रही होती है, इसलिए इस mutation को फिर हम Frameshift mutation कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास स्मॉल स्केल mutation की लास्ट टाइप है डिलेशन। डिलेशन में एक या एक से ज़्यादा न्यूक्लियोटाइड DNA से रिमूव होगा। इंसर्शन में न्यूक्लियोटाइड ऐड हुआ था, यहाँ पर न्यूक्लियोटाइड रिमूव होगा। जैसे इस डायग्राम में हम देख सकते हैं, ये हमारे पास DNA की ओरिजिनल सीक्वेंस है। इसमें जब डिलेशन होगी तो यहाँ पे पहले थायमिन था, डिलेशन के बाद यहाँ से थायमिन रिमूव हो जाएगा, तो इसमें न्यूक्लियोटाइड रिमूव होगा। फिर इसके बाद इंसर्शन की तरह डिलेशन में भी डिफरेंट mutation होती है। इसमें भी सप्लाई साइड mutation और Frameshift mutation होती है। इसके अलावा डिलेशन mutation इरिवर्सिबल होती है, इनके इफेक्ट को हम चेंज नहीं कर सकते। नेक्स्ट हमारे पास है large scale mutation. Large scale mutation में क्रोमोसोम का structure चेंज होगा। इसमें mutation की वजह से क्रोमोसोम का पूरा structure अफेक्ट होगा। स्मॉल स्केल mutation में एक या एक से ज़्यादा न्यूक्लियोटाइड अफेक्ट होते हैं, लेकिन लार्ज स्केल mutation में पूरे का पूरा क्रोमोसोम का structure अफेक्ट होता है। लार्ज स्केल mutation में हमारे पास एम्प्लीफिकेशन, डिलेशन, क्रोमोसोमल ट्रांसलोकेशन और लॉस ऑफ हेटेरोजाइगोसिटी आ जाते हैं। सबसे पहले हम एम्प्लीफिकेशन देखते हैं। एम्प्लीफिकेशन में जीन्स की डुप्लीकेशन होगी। इसमें क्रोमोसोमल रीजन की मल्टीपल कॉपीज़ बनेगी, एक या दो कॉपीज़ नहीं बनेगी बल्कि मल्टीपल कॉपीज़ बनेंगी। इसका ये मतलब है कि क्रोमोसोम हमारे पास दो गुना ज़्यादा हो जाएगा, जिससे जो क्रोमोसोम का एरिया है वो भी ज़्यादा हो जाएगा और इसकी प्रोडक्ट भी ज़्यादा हो जाएगी। तो जब प्रोडक्ट ज़्यादा हो जाएगी तो उससे फिर एबनॉर्मेलिटी होगी। नेक्स्ट है डिलीशन। डिलीशन में लार्ज अमाउंट का क्रोमोसोमल रीजन डिलीट हो जाता है, जिसकी वजह से जो जीन्स है वो लॉस हो जाते हैं। जब जीन लॉस हो जाएंगे तो उससे फिर कोई इन्फॉर्मेशन भी नहीं रहेगी, और जब इन्फॉर्मेशन नहीं रहेगी तो कोई प्रोडक्ट भी नहीं बनेगा।
फिर इसके बाद कुछ mutation साथ साथ चलती हैं। ये mutation साथ साथ भी चलती है और अपना फंक्शन सेपरेटली भी परफॉर्म करती हैं। इसमें हमारे पास सबसे पहले है क्रोमोसोमल ट्रांसलोकेशन। क्रोमोसोमल ट्रांसलोकेशन में नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम्स अपने जेनेटिक पार्ट को इंटरचेंज करते हैं। जब ये अपने जेनेटिक पार्ट को इंटरचेंज करेंगे तो उससे फिर यहाँ पे mutation आएगी क्योंकि जेनेटिक पार्ट चेंज हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है interstitial deletion. Interstitial deletion DNA के किसी एक रीजन को रिमूव कर देती है सिंगल क्रोमोसोम से। तो इसमें पहले जो क्रोमोसोम का structure था वो कंप्लीट था, वो एक डिफाइंड structure था। तो जब हम उस structure में से किसी एक एरिया को रिमूव करवाएंगे तो उस एरिया में जितने भी जीन्स होंगे वो भी वहाँ से ख़त्म हो जाएंगे। फिर इसके बाद क्रोमोसोमल इन्वर्जन में क्या होता है, इसमें क्रोमोसोमल सेगमेंट को इन्वर्ट कर दिया जाता है, उनको रिवर्स कर दिया जाता है, ऑपोजिट कर दिया जाता है, जिसकी वजह से फिर क्रोमोसोमल इन्वर्जन्स होती हैं। फिर इसके बाद हमारे पास लार्ज स्केल mutation की लास्ट टाइप है लॉस ऑफ हिट्रोजाइगोसिटी। हिट्रोजाइगोसिटी क्या होता है, इसमें हर ट्रेट के दो एलील होते हैं, एक स्मॉल के लिए और एक लार्ज के लिए। तो इसमें अगर क्रोमोसोम की डिलीशन होगी या फिर रिकॉम्बिनेशन होगी तो उससे हिट्रोजाइगोसिटी लॉस होगी। हिट्रोजाइगोसिटी में जितने भी एलील की एडिशन थी वो लॉस हो जाएंगे, वो ज़ाया हो जाएंगे और इससे फिर हिट्रोजाइगोसिटी भी लॉस हो जाएगी। नेक्स्ट mutation की टाइप कॉजिंग एजेंट के बेस पे है। कॉजिंग एजेंट हमें पता है mutation में Mutagens होते हैं। Mutagens के बारे में हमने पढ़ा है, ये ऐसे एजेंट्स होते हैं जो mutation कॉज करते हैं। ये हमारे पास दो तरह के होते हैं, फिजिकल और केमिकल। फिजिकल Mutagens फिजिकली हमारी बॉडी को अफेक्ट करते हैं, जैसे कि एक्स रेज और गैमा रेज। और केमिकल म्यूटाजेनेसिस में केमिकल हमारी बॉडी में एंटर होते हैं और हमारे DNA को अफेक्ट करते हैं। तो कॉजिंग एजेंट के बेस पे हमारे पास mutation की दो टाइप्स हैं, Spontaneous mutation और Induced mutation. Spontaneous mutation ऐसी mutation होती है जो मॉलिक्यूलर डिके की वजह से होती है। इसमें हमारे पास टोटोमेरिज्म, डीप्यूरिनेशन, डीएमाइनेशन, ट्रांजिशन और ट्रांसवर्जन आ जाते हैं। पहले हम देखते हैं टोटोमेरिज्म। टोटोमेरिज्म में बेस चेंज होती है। इसमें जब एक बेस के हाइड्रोजन एटम रीपोजिशन होती है तो उसकी वजह से फिर बेस चेंज होती है। बेसिस में हमें पता है हमारे पास एडेनिन, साइटोसिन, थायमिन और गुआनिन आ जाते हैं। तो जब इन बेसिस के हाइड्रोजन एटम रीपोजिशन होते हैं, अपनी पोजीशन चेंज करते हैं, तो उससे फिर बेस चेंज होती है। फिर इसके बाद है डीप्यूरिनेशन। डीप्यूरिनेशन में प्यूरिन बेस लॉस होती है। प्यूरिन में हमें पता है हमारे पास एडेनिन और गुआनिन आ जाते हैं। तो जब प्यूरिन बेस लॉस होती है तो उसे हम कहते हैं डीप्यूरिनेशन। फिर डीएमाइनेशन में क्या होगा, इसमें एक नॉर्मल बेस टिपिकल बेस के साथ चेंज हो जाएगी। जैसे हमारे पास अगर साइटोसिन है तो वो यूरेसिल के साथ चेंज हो जाएगी और इस चेंजेस को हम DNA रिपेयर मैकेनिज्म से ठीक भी कर सकते हैं।
फिर इसके बाद है ट्रांजिशन। ट्रांजिशन और ट्रांसवर्जन को हमने Point mutation में भी डिस्कस किया है। ट्रांजिशन में क्या होता है, इसमें प्यूरिन प्यूरिन के साथ या फिर पैरामिडीन पैरामिडीन के साथ चेंज होती है और ट्रांसवर्जन में प्यूरिन पैरामिडीन के साथ या फिर पैरामिडीन प्यूरिन के साथ चेंज होती है। फिर सेकेंड टाइप हमारे पास है Induced mutation. Induced mutation ऐसी mutation होती है जो म्यूटाजन से कॉज होती है। Mutagens हमें पता है हमारे पास दो तरह के होते हैं, फिजिकल और केमिकल। Induced mutation या तो केमिकल जैसे कि एंटीजी से हो सकती है, इसके अलावा रेडिएशन जैसे कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, एक्सरे और गैमा रेज, इन सबसे हो सकती है। लास्ट पे हम mutation के कुछ इफ़ेक्ट्स देख लेते हैं। तो इसमें हमारे पास सबसे पहले है, अगर mutation की वजह से DNA के structure में चेंज आएगी तो उसकी वजह से प्रोटीन सीक्वेंस में एरर आएगा, जिससे जो कंप्लीट फंक्शनल प्रोटीन है वो नहीं बन सकेगी। जाहिर है जब DNA के structure में mutation आएगी तो उससे जो DNA की इंफॉर्मेशन है वो चेंज होगी, और जब DNA की इंफॉर्मेशन चेंज होगी तो उससे फिर एक प्रॉपर प्रोटीन नहीं बन सकेगा, एक प्रॉपर जो फंक्शनल प्रोटीन है वो नहीं बन सकेगा। फिर इसके बाद अगर mutation हमारी जर्म सेल्स में होगी, अगर ऑर्गेनिज्म के गैमेट सेल्स में mutation होगी तो फिर वो उनके ऑफस्प्रिंग में भी ट्रांसफ़र होगी। जैसे हमने जर्म लाइन mutation में देखा था कि अगर mutation गैमेट सेल्स में होगी तो फिर वो ऑफस्प्रिंग में भी ट्रांसफ़र होगी, वो हमारी जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होगी और पूरी फैमिली में रन करेगी, जैसे कि हेरिडिटी डिजीज़ में होता है। फिर इसके बाद Gene mutation से जो जेनेटिक डिसऑर्डर होते हैं वो DNA रिपेयर सिस्टम से रिपेयर हो सकते हैं। हमारे सेल्स में कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो इन म्यूटेशंस को रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं और इनको रिपेयर कर सकते हैं। इसके अलावा म्यूटेशंस के कुछ पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स भी हैं। म्यूटेशंस की वजह से कुछ न्यू प्रोटीन बन जाते हैं, कुछ न्यू वर्जन्स के प्रोटीन बन जाते हैं जो कि हमारे फ्यूचर जनरेशन के लिए बेनिफिशियल होते हैं। इनकी हेल्प से हम अपने इन्वायरमेंट में चेंजेस ला सकते हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आज के लेक्चर में हमने Gene mutation के बारे में पढ़ा। इसमें हमने mutation के डिफरेंट टाइप्स देखे हैं, इनकी डिफरेंट क्लासिफिकेशन देखी है डिफरेंट origin की बेस पे। इसके अलावा हमने इनके Causes और इफ़ेक्ट्स को डिस्कस किया है। अब हम थोड़ा सा रिवाइज़ कर लेते हैं। तो Gene mutation के बारे में हमने क्या पढ़ा है, ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें genetic material में चेंजेस आती हैं। हमारा जो genetic material है उनका सीक्वेंस और structure चेंज होता है। genetic material में हमारे पास DNA और RNA ये दोनों आ जाते हैं। तो जब हमारे genetic material में चेंज आएगा तो उसे फिर हम mutation कहेंगे। इसके बाद फिर हमने mutation के कुछ Causes देखे हैं, जिसमें हमने सबसे पहले Mutagens के बारे में पढ़ा है। Mutagens ऐसे एजेंट्स होते हैं जो mutation कॉज करते हैं। Mutagens हमारे पास दो तरह के होते हैं, फिजिकल और केमिकल। फिजिकल Mutagens हमें फिजिकली इफेक्ट करते हैं, जैसे कि एक्स रेज, गैमा रेज और यूवी रेज। और केमिकल Mutagens में केमिकल हमारे बॉडी में एंटर होते हैं और हमारे DNA को इफेक्ट करते हैं। फिर इसके बाद दूसरी Causes में हमने देखा है कि जब सेल डिवीजन होती है तो genetic material की कॉपीज़ बनती है, तो उस कॉपी के दौरान एरर आ सकता है जिसकी वजह से mutation हो सकती है। इसके अलावा वायरसेस की वजह से भी mutation हो सकती है। फिर जब सेलुलर कंट्रोल हो रहा होता है उस दौरान भी mutation हो सकती है।
फिर हमने डिफरेंट टाइप्स की बेस पे mutation को डिस्कस किया, जिसमें हमने सबसे पहले origin की बेस पे देखा। Origin की बेस पे हमारे पास mutation की दो टाइप्स हैं, जर्म लाइन mutation और somatic mutation. Germ line mutation हमारी गैमेट सेल्स में होती है, हमारी गैमेट सेल्स को इफेक्ट करती है और ये हमारी जनरेशन टू जनरेशन पास होती है। सोमैटिक mutation सोमैटिक सेल्स में होती है, ये बॉडी सेल्स में होती है और ये जनरेशन टू जनरेशन पास नहीं होती, सिर्फ जिस ऑर्गेनिज्म में ये mutation होती है उसी को ही अफेक्ट करती है। फिर इसके बाद हमने structure की बेस पे mutation की दो टाइप्स देखी, स्मॉल स्केल mutation और large scale mutation. Small scale mutation में mutation सिर्फ एक या एक से ज़्यादा न्यूक्लियोटाइड को अफेक्ट करती है और लार्ज स्केल mutation में mutation पूरे के पूरे क्रोमोसोम को अफेक्ट करती है। स्मॉल स्केल mutation की फर्दर टाइप्स में हमारे पास Point mutation, इंसर्शन और डिलेशन आ जाती है और लार्ज स्केल mutation में हमारे पास एम्प्लीफिकेशन, डिलेशन, क्रोमोसोमल ट्रांसलोकेशन और लॉस ऑफ हेटेरोजाइगोसिटी आ जाती है। फिर इसके बाद हमने कॉजिंग agents के बेस पे mutation की दो टाइप्स देखी, Spontaneous mutation और Induced mutation. Spontaneous mutation molecular decay की वजह से होती है। इसमें हमारे पास आ जाती हैं टोटोमेरिज्म, डीप्यूरिनेशन, डीएमाइनेशन, ट्रांजिशन और ट्रांसवर्जन। और Induced mutation Mutagens की वजह से आ जाती है। इसमें हमारे पास केमिकल्स और रेडिएशन आ जाती हैं। फिर इसके बाद हमने mutation के डिफरेंट इफ़ेक्ट्स को डिस्कस किया। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है आपको आज के लेक्चर की समझ आ गई होगी। आज के टॉपिक से रिलेटेड आपने कोई भी क्वेश्चन करना हुआ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोई और टॉपिक समझना चाहते हैं तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मुझे Instagram पर भी फॉलो कर लें। Thank you.